हिमाचल प्रदेश में जिला परिशत कैडर के गरमचारों की पिछले काफी समय से हर्ताल जारी है जिसका असर अब प्रदेश के अलग-अलग जिलों में देखने को मिल रहा है वहीं इसका सर पंचायतों के विकास कार्य पर भी पढ़ रहा है जिस कारण ये हर्ताल अब विकास में बाधा बंती प्रतीत हो रही है वहीं सोलन जिला की नौनी पंचायत के प्रधान ने सवस्था में अपनी चिंता व्यक्त की है पंचायत के प्रधान ने सरकार से इस सवस्था को जल्द से जल्द हल करने का अग्रह किया है उन्होंने का है कि जल्द से जल्द विकास के कार्य तेज होनी चाहिए अगर करमचारी हरताल पर है तो सरकार को कुछ ऐसे प्रबंध करने चाहिए ताकि विकास का कार्य किसे भी सूरत में प्रभावित ना हो। हमारे साथ होंगे लेकिन गत लगवग 20 दिनों से यह हरताल चल ली है इससे पूरा जो हमारी पंचायत का जो कारे हैं विकास कारे हैं पुरी तरह से प्रभावित हैं जो कारे चल रहे हैं उनके बिल पास तभी होने जब सेक्टी होंगे उस पे भी प्रभावित हो रहे हैं एन परभावित हो रहे हैं और हम निवेदर करते हैं मानिय मुख्य मंत्री जी से कि स्वयम इसमें हस्तक शेप करें और इनको तुरंट परभाव से इनको वापिस बुलाएं ताकि हमारे काम परभावित नहों और बहुत से कारे भी शुरू किये जाने हैं जिनके लिए सिमेंटा चुका है उसको भी सेट होने का कत्रा पड़ा है तो हम पंचायती राज मंत्री जी से और मुख्य मंत्री जी से निवेदर करते हैं कि तुरंट परभाव से इन करमचारियों को वापिस बुलाया दे। पंचाब केट्री टीवी के लिए सोलन से किर्थी कौशल की रिपोर्ट।